नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका ज्योतिष दिशा सत्य की राह में। मैं हूं आपके साथ आपका astrofriend santosh santoshi. शरद पूर्णिमा अनोखा दिन 28 अक्टूबर। पूरा दिन आपके लिए कितना स्पेशल है, पूरे दिन को आप अपने लिए कितना बेहतर और कर सकते हैं। एक तो होता है कि प्रकृति दे रही है, दूसरा होता है कि हम प्रकृति से ले लें। दोनों चीजें बड़े बारीक अंतर वाली हैं। प्रकृति भाग्यानुरूप देती है और हम भाग्यानुरूप लेते हुए कुछ और भी प्राप्त कर सकते हैं अपनी बुद्धि के बल पर। तो वो बुद्धि के बल पर हम आपको देने जा रहे हैं एक स्पेशल उपाय, शरद पूर्णिमा स्पेशल उपाय। आइए शुरुआत करते हैं आज के ज्योतिष दिशा का।
नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
सबसे पहले जानते हैं आज का पंचांग। आश्विन माह पूर्णिमा तिथि आज। चंद्रमा मीन राशि में सुबह सात बजकर तीस मिनट तक, इसके बाद चंद्रमा का मेष राशि में प्रवेश। नक्षत्र रेवती रहेगा सुबह सात तीस तक, मीन का अंतिम चरण, अंतिम नक्षत्र, और इसके बाद मेष में अश्विनी से नक्षत्र आरंभ होगा। सात बजकर तीस मिनट पे अश्विनी नक्षत्र लग जाएगा। ये केतु का नक्षत्र है जो वर्तमान समय में तुला राशि में मंगल और सूर्य के साथ संचरण कर रहे हैं। आज से ही कार्तिक माह का स्नान आरंभ हो रहा है। योग रहेगा वज्र, तदनुसार दिनांक 28 अक्टूबर दिन शनिवार। शनिवार को राहु काल सुबह नौ से दस बजकर तीस मिनट तक और गुलिक काल का समय सुबह छह से सात बजकर तीस मिनट तक। तो राहु काल वो समय है जब आप किसी भी नए और शुभ काम का आगाज न करें, लेकिन गुलिक काल में आप कोई भी नया और शुभ काम अवश्य कर सकते हैं, काम आपके लिए बनते चले जाते हैं। अब आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं पूरे दिन का हाल, 28 अक्टूबर की भविष्यवाणी।
मेष राशि, परेशानियों से मुक्ति के रास्ते आज साढ़े सात बजे के बाद खुलने लगेंगे, जब चंद्रमा आपकी राशि में संचरण करेगा, मेष में प्रवेश करेगा। पढ़ाई संतुलन की स्थिति में रहेगी, शिक्षा बहुत व्यवस्थित ढंग से आप करेंगे। आज कुछ विशेष लाभ भी आपको होगा। व्यापार के लिए समय थोड़ा प्रतिकूल हो रहा है, उतार चढ़ाव बढ़ेगा। बिजनेस किसी न किसी रूप में आपको परेशान कर सकता है। प्राइवेट सेक्टर की स्थिति को आज संभाल कर लेकर के चलना होगा। चंचलता बिल्कुल भी नहीं, उठापटक की स्थिति से अपने आप को संतुलित करने का प्रयास करें। अकस्मात किसी परेशानी में आप आज बिजनेस में पड़ सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में एक बदलाव की गुंजाइश आज बनती हुई दिखाई देती है। सरकारी क्षेत्र में जॉब करने वालों के लिए परिस्थिति के अनुरूप कुछ बड़ा करने का चाह पूर्ण करेंगे। आज बॉस प्रसन्न रहेंगे। किसी महिला अधिकारी से विवाद की स्थिति भी हो सकती है। वाणी पर अंकुश रखने की आवश्यकता है। आज का दिन दाम्पत्य जीवन की बात करें तो पति पत्नी के बीच तालमेल बेहद सकारात्मक और अनुकूल रहने वाला है। एक दूसरे को करीब से सपोर्ट करने के लिए आज सामने आएंगे। परिस्थितियां आपके अनुसार बहुत सटीक रहेंगी। लव लाइफ, यहाँ कुछ स्थिति गड़बड़ भी दिखाई देती है। संभालें अपने आप को, साधें अपने आप को। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन जुकाम खांसी के साथ साथ माइग्रेन की समस्या भी दिखाता है। लग्न में चंद्रमा आया है। शीतल तासीर की चीज़ें आज न खाएं। स्वास्थ्य के मामले में पेट, किडनी और बैक की प्रॉब्लम हो सकती है, इसलिए आज और संभालें अपने आप को। चंद्रमा लग्न में है। क्या उपाय करना चाहिए मेष राशि वालों को आज? आज प्रयोग के तौर पर लाल चंदन का तिलक अपने कंठ पे सुशोभित करें। शरद पूर्णिमा स्पेशल है। आज कच्चा दूध खुले आसमान के नीचे रखें, प्रातः उसे जल में डाल के स्नान कर लें, आपके लिए बड़ा कल्याणप्रद रहने वाला है।
शुभ रंग आपके लिए सफेद, भाग्य प्रतिशत 60। वृषभ राशि, 28 अक्टूबर। पढ़ाई में उतार चढ़ाव बढ़ सकता है। शिक्षा किसी न किसी रूप में आपको परेशान करेगी। आज मन कम लगेगा। स्वयं पर कंट्रोल करना होगा शिक्षा के क्षेत्र में। अकस्मात किसी परेशानी में भी आ सकते हैं। व्यापार बहुत अनुकूल है, बिजनेस में परेशानियों से बाहर निकलेंगे। चंद्रमा का प्रभाव द्वादश स्थान पर विराजमान हो रहा है। पढ़ाई रुक रुक कर आज कदम बढ़ाएगी। शिक्षा की स्थिति अचानक किसी परेशानी में आपको डाल सकती है। व्यापार के लिए आज रिस्क लेना आपके लिए बहुत अनुकूल रहेगा। बिजनेस में आप आगे बढ़ेंगे, चिंताओं से बाहर निकलेंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय बेहद सकारात्मक रहेगा। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज कुछ परिस्थितियां साधने में मेहनत करना पड़ेगा। उतार चढ़ाव अचानक से बढ़ रहा है। प्राइवेट सेक्टर वाले किसी मुश्किल में आ सकते हैं। सरकारी क्षेत्र सकारात्मक है। पति पत्नी के बीच देखा जाए दाम्पत्य जीवन में तो आज घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा, एक दूसरे के करीब आएंगे, विवादों से मुक्ति मिलेगी। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा, विवाह की चर्चा कर सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में डाइजेशन और जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। बारहवें में चंद्रमा है, आयु क्षय देता है, स्वास्थ्य हानि देता है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि वृषभ है? आज वृषभ राशि वालों को अपने हाथों से शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग, किसी जरूरतमंद को कच्चे दूध का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। मिथुन राशि, थोड़ी चंचलता आपके लिए मुश्किल पैदा कर रही है। पढ़ाई बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है। शिक्षा प्रभावित होगी। शिक्षा को लेकर के सतर्क रहने की आवश्यकता है। आज एकादश भाव में चंद्रमा है।
सुबह साढ़े सात बजे मेष राशि में चंद्रमा पढ़ाई पर प्रभाव डाल रहा है। पढ़ाई में आज मन उचाट रहेगा। व्यापार अनुकूल स्थिति में आ रहा है। बिजनेस की चिंता बिल्कुल भी ना करें। बिजनेस के लिए आपको आज अपने आप पर कंट्रोल करना होगा, बस उसके बाद धन की स्थिति सुदृढ़ हो जाएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों को आज किसी विषम परिस्थिति का सामना करना पड़ सकता है। स्वयं पर कंट्रोल रखें जिससे चीज़ें मैनेज कर सकें आप। आज अपने आप पर बहुत कंट्रोल रखने की आवश्यकता है। सरकारी क्षेत्र वालों के लिए रास्ते खुल रहे हैं, मुश्किलों से बाहर निकल रहे हैं। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत पॉजिटिव साइन देता है। दाम्पत्य जीवन को लेकर के सजग रहिएगा। आज पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी रहेगी। अनावश्यक शक एक दूसरे के प्रति भावनात्मक अभाव देगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल है, परिस्थितियां साध लेंगे आप तो सब कुछ ठीक रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो कमर दर्द और डाइजेशन को लेकर के आज स्थिति कुछ बिगड़ सकती है। मिथुन राशि वालों को प्रयोग क्या करना है, शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग। आज कच्चा दूध उल्टी हथेली में लेकर अपने ऊपर छिड़काव। सूर्यास्त के बाद जब चंद्रोदय हो जाए तब कर लीजिएगा, अनुकूलता रहेगी। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत छप्पन। कर्क राशि, चंद्रमा का प्रभाव साढ़े सात बजे आपके दसम भाव में आ जाएगा। पढ़ाई संतुलन में है, शिक्षा संतुलन में है, परेशानियों से बाहर निकलेंगे आप। शिक्षा की स्थिति बहुत सकारात्मक है। आज बहुत बैलेंस वे में आप शिक्षा ग्रहण कर रहे हैं। आपके लिए कुछ ऐसी स्थिति भी आ सकती है जो आप साध ले जाएं। व्यापार उतार चढ़ाव बढ़ाएगा, बिजनेस पर कंट्रोल करने की आवश्यकता है। अचानक किसी मुश्किल में आ सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर को लेकर के आपको बहुत संतुलन बनाना होगा। प्राइवेट सेक्टर में आप अचानक किसी दिक्कत में भी आ सकते हैं। थोड़ा सा अपने आप पर कंट्रोल रखें जिससे आप चीज़ों को संतुलित कर सकें। सरकारी क्षेत्र को साधने में आपको मुश्किल आएगी, कार्य क्षेत्र में दिक्कतें आएंगी। आज चंचलता घातक रहेगा, बॉस के साथ विवाद हो सकता है।
दाम्पत्य जीवन बहुत अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा है, सपोर्ट मिलेगा, एक दूसरे को बल देंगे आप। लव लाइफ में उतार चढ़ाव बढ़ सकता है, अचानक किसी दिक्कत में पड़ सकते हैं, सोच समझकर फैसला करिए। स्वास्थ्य के मामले में आपको आज डाइजेशन, आँख और किडनी की समस्या भी दिखाता है, सांस लेने में भी दिक्कत हो सकती है। क्या उपाय करना है कर्क वालों को? शरद पूर्णिमा स्पेशल, आपकी ही राशि का चंद्रमा है, मतलब स्वामी चंद्रमा है, कर्क का ही स्वामी है और आज पूर्णिमा तिथि है, चंद्रमा का दिन है आज। कच्चा दूध आज दाहिनी हथेली पर लेकर के ओम सम सोमाय नमः कहते हुए अभिषेक कर दीजिए चंद्रमा का, ऐसे डालिए नीचे। शुभ रंग आपके लिए आज पीला, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। सिंह राशि, बहुत बैलेंस समय रहेगा, पढ़ाई बहुत अनुकूल रहेगी, शिक्षा में अनुकूलता है, भाग्य स्थान का चंद्रमा है, शिक्षा में आई बाधाएं दूर हो रही हैं, हर कदम पर लाभ होगा। व्यापार अनुकूल रहेगा, बिजनेस की चिंता छोड़ दीजिए आज। यात्रा से विशेष लाभ होगा, अवसर अच्छे मिलेंगे। प्राइवेट सेक्टर में कुछ उतार चढ़ाव बढ़ सकता है, सोच समझकर फैसला करिएगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी न किसी रूप में आपको दिक्कत आ सकती है। सरकारी क्षेत्र की स्थिति को साधने का प्रयास करिए। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए किसी न किसी रूप में परेशानी का कारण बन सकता है। बैलेंस बनाएं गवर्नमेंट सेक्टर में। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच तालमेल अच्छा हो जाएगा, एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे आज सिंह राशि वाले। भाग्य स्थान का चंद्रमा है, एक दूसरे के साथ समय बिताएंगे। लव लाइफ इधर उधर की बातों से आपको उलझा रहा है, अकस्मात किसी मुसीबत में आ सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, आंख की समस्या हो सकती है। सिंह राशि वालों को आज उपाय के तौर पर अपने हाथों से शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग है, कच्चे चावल का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज ब्राउन, भाग्य प्रतिशत कितना? साठ। कन्या राशि, चंद्रमा का प्रभाव थोड़ा सा कष्टदायक रहेगा, अष्टम भाव में आ जाएगा। अब देखिए, अष्टम भाव हर प्रकार से नकारात्मक तो है, जो आपके लिए चिंता का भी विषय बन सकता है, लेकिन आप अगर चीज़ों को संतुलन में ला सकते हैं तो आप ला लीजिए।
पढ़ाई बहुत अनुकूल हो सकती है, मेहनत करना पड़ेगा। शिक्षा को लेकर के सजगता के साथ मेहनत करें। व्यापार बहुत बेहतर है, बिजनेस में आप बहुत बेहतर ढंग से काम कर रहे हैं, आपके लिए सकारात्मक परिणाम दिख रहा है। प्राइवेट सेक्टर को थोड़ा साधने का प्रयास करें, चिंताएं बढ़ेंगी, प्राइवेट सेक्टर में उतार चढ़ाव बढ़ेगा, परिस्थितियां प्रतिकूल दिखाई देती हैं। सरकारी क्षेत्र आपके लिए अवसर देगा। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको कुछ विशेष महत्वपूर्ण विभाग मिल सकते हैं। दाम्पत्य जीवन, पति पत्नी के बीच तालमेल बहुत संतुलित है, बिल्कुल शुभ है, आप संतुलन में बनाए हुए हैं। स्वास्थ्य के मामले में आंखों की समस्या, पेट की समस्या और लीवर की प्रॉब्लम हो सकती है। क्या प्रयोग करना चाहिए अगर आपकी राशि कन्या है? शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग, कच्चा दूध पूरी रात बाहर रखें और शाम को इसे जल में डाल के स्नान करें। शुभ रंग आपके लिए आज गुलाबी, भाग्य प्रतिशत छप्पन। तुला राशि, चंद्रमा आज आएंगे आपके सप्तम भाव में ठीक साढ़े सात बजे सुबह। शिक्षा के लिए आज जो तैयारी आपने किया है उसके अनुरूप आपको परिणाम प्राप्त होने लग जाएगा। शिक्षा के अनुरूप परिणाम आप प्राप्त करेंगे। पढ़ाई संतुलन में बना हुआ है, आपके लिए कुछ विशेष स्पेशल प्रभाव बन रहा है। व्यापार उतार चढ़ाव से युक्त होने वाला है, रिस्क लेना भारी पड़ेगा, धन को संभाल कर आप आगे बढ़ाएं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ विशेष परिस्थिति देगा, चीज़ें संतुलन में रहेंगी, चिंताओं से मुक्ति आपको प्राप्त हो जाएगा। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें। गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए किसी न किसी रूप में परेशानियों का कारण बन सकता है। आप इस चीज़ को लेकर के बैलेंस में अपने रहिएगा। दाम्पत्य जीवन आपके लिए अनुकूल रहेगा, पति पत्नी के साथ तालमेल अच्छा बैठेगा, सपोर्ट बहुत शुभ रहेगा। लव लाइफ थोड़ा बहुत मुश्किल पैदा कर रहा है, लव लाइफ को साधने का प्रयास करें। स्वास्थ्य के मामले में आपके लिए पेट की समस्या, तुला राशि, जुकाम खांसी की शिकायत हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि तुला है? शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग आपको आज किसी जरूरतमंद को कच्चे दूध का दान करना शुभ होगा। शुभ रंग आपके लिए आज बैगनी, भाग्य प्रतिशत तिरपन। वृश्चिक राशि, चंद्रमा आपके लिए आज छठे भाव में विराजमान होने जा रहे हैं। चंद्रमा का यह प्रभाव आपके लिए अनुकूल रहेगा, हर कदम पर आपको शुभता देगा। आज पढ़ाई को लेकर के अवसर तलाशना समाप्त हो जाएगा, शिक्षा में अवसर प्राप्त होगा, शैक्षणिक रूप से आप आगे बढ़ेंगे। व्यापार जबरदस्त अनुकूलता दे रहा है, बिजनेस की चिंता मत करिए आप, आपके लिए सब कुछ बहुत सकारात्मक रहेगा। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए कुछ अच्छा फायदा देगा, प्राइवेट सेक्टर में आपको लाभ हर कदम पर होगा। सरकारी क्षेत्र को साधने का प्रयास करें, जल्दीबाजी कदापि ना करें। आपके लिए चिंताएं अचानक से कोई आएगी। प्राइवेट सेक्टर में नई नौकरी का प्रयास अभी रोक दीजिएगा। वृश्चिक राशि, सरकारी क्षेत्र आप पर आज मेहरबान है। गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ बड़ा स्वतः हो जाएगा, आपको उसका इनाम मिलेगा। दाम्पत्य जीवन बात कर रहे हैं अगर पति पत्नी के बीच का तालमेल तो थोड़ा सा कम है, संभाल कर चलना होगा। लव लाइफ बहुत अनुकूल रहेगा, अवसर मिल रहा है। स्वास्थ्य के मामले में पेट और किडनी की समस्या परेशान कर रहा है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर आज वृश्चिक राशि वालों को शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग, सामान्य जल में गुड़ डाल करके चंद्रमा को अर्घ देना है शाम को। शुभ रंग आपके लिए आज काला, भाग्य प्रतिशत उनसठ। धनु राशि, चतुर्थ और पंचम चंद्रमा का संचरण सुबह साढ़े सात बजे पंचम में आ जाएंगे। मेष राशि के चंद्रमा, रेवती और अश्विनी नक्षत्र के चंद्रमा, पढ़ाई को लेकर के आज आप अलग जोन में हैं और अलग फायदा हो रहा है। शिक्षा आज आपके लिए एक सहारा का काम करेगी। धनु राशि बहुत अनुकूल स्थिति आज प्राप्त करेंगे। बाहर जाकर के शिक्षा ग्रहण करना चाहते हैं तो उसके लिए भी अनुकूलता है। व्यापार थोड़ा सा टफ सिचुएशन में है, रिस्क नहीं लेना होगा। बिजनेस में आज संतुलन बनाने का प्रयास करिए। रुपए पैसे इधर उधर कुछ आपको परेशान कर सकते हैं, लेन देन ध्यान से। प्राइवेट सेक्टर आप पर आज अनुकूल स्थिति देगा। प्राइवेट सेक्टर का आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, आपके लिए अनुकूलता है प्राइवेट सेक्टर में। सरकारी क्षेत्र उलझन दे रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर को संतुलित करने का प्रयास करें। दाम्पत्य जीवन अगर देखा जाए तो ठीक है, परिस्थितियां थोड़ी बहुत उतार चढ़ाव वाली आएंगी, लेकिन आप उसको साधने में कामयाब होंगे। लव लाइफ परेशान कर सकता है, सोच समझकर फैसला लीजिएगा। अचानक किसी परेशानी में पड़ सकते हैं। स्वास्थ्य के मामले में आज धनु राशि वालों को आंखों की समस्या, माइग्रेन की समस्या हो सकती है। उपाय के तौर पर आज शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग, गुलाब जल और गंगा जल मिलाकर सात बार अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज बादामी, भाग्य प्रतिशत बावन, फिफ्टी टू। मकर राशि, चौथे में चंद्रमा का संचरण आपके लिए शुभ अवसर की प्राप्ति दे रहा है। फोर्थ हाउस सुख भाव है और चंद्रमा यहाँ पर स्थान बलि होता है, जिसे हम भाव बलि भी कहते हैं। पढ़ाई अनुकूल अवसर के साथ चल रही है। शिक्षा लाभदायक है। मानसिक प्रसन्नता के साथ शिक्षा आगे बढ़ रही है। व्यापार थोड़ा सा परेशान करेगा। बिजनेस को लेकर के आप संभालें अपने आप को।
बिजनेस में उतार चढ़ाव बढ़ेगा। किसी न किसी रूप में आपको चिंताएं हो सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर देगा। प्राइवेट सेक्टर में किसी तरह की मुश्किल नहीं है, संतुलन बना हुआ है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर दे रहा है और इसका आपको लाभ भी मिलेगा। सरकारी क्षेत्र कुछ तनाव दे रहा है। गवर्नमेंट सेक्टर को साधने का प्रयास करना होगा। अकस्मात किसी उलझन में फंस सकते हैं आप। मकर राशि, जल्दीबाजी किसी कीमत पर नहीं। दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो पति पत्नी के साथ तालमेल आज बेहतर है। सप्तमेश चंद्रमा चतुर्थ भाव में विराजमान हो गए हैं, लिहाजा संतुलन आज आप बना लेंगे। लव लाइफ को लेकर के थोड़ा सजग रहिएगा, इधर उधर की चीज़ें आपको उलझाएंगी, परेशान करेंगी। आज किसी नए प्रपोजल पर विचार न करें तो बेहतर है। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन कमर दर्द, पेट और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए अगर आपकी राशि क्या है? मकर है। शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग, दाहिनी हथेली पर गुलाब जल ले लीजिए, ओम सम सोमाय नमः कहते हुए अपने ऊपर छिड़काव कर लीजिए। शुभ रंग आपके लिए आज ग्रे, भाग्य प्रतिशत अट्ठावन। कुंभ राशि, थर्ड हाउस में चंद्रमा है। मानसिक व्यथा आज बढ़ सकती है, मन दुखी रहेगा। किसी अप्रिय समाचार से, आपके स्वजनों के किसी अप्रिय समाचार से आज परेशान होंगे, विचलित होंगे। पढ़ाई अनुकूल कम है, उतार चढ़ाव बढ़ेगा। व्यापार को लेकर के आज सजग रहिए, धन की हानि की संभावना है, कोई मित्र धोखा देगा। प्राइवेट सेक्टर मेहनत ज़्यादा करवाएगा, मेहनत से भागना नुकसानदेह है, मेहनत से आप आगे बढ़ जाएंगे। सरकारी क्षेत्र आपके लिए कुछ स्पेशल कर रहा है, गवर्नमेंट सेक्टर अनुकूल परिणाम दिखाएगा, हर कदम पर आपको लाभ होगा। दाम्पत्य जीवन को लेकर के आपको जितना सकारात्मक करना है उतना कर सकते हैं। पति पत्नी के साथ तालमेल अच्छा रहेगा, सपोर्ट मिलेगा। लव लाइफ थोड़ा सा मुश्किल पैदा कर रहा है। स्वास्थ्य के मामले में किडनी, पेट और आंख की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए आपको?
कुंभ राशि वालों को आज शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग, कच्चे दूध में काला तिल मिलाकर शिवलिंग पर अर्पित करें। भगवान शिव चंद्रमा को धारण किए हैं। पूर्णिमा तिथि चंद्रमा की तिथि होती है। शुभ रंग आपके लिए आज नीला, भाग्य प्रतिशत सत्तावन। अंतिम राशि मीन। पढ़ाई के उतार चढ़ाव से आज बाहर निकलने का अवसर आपको प्रकृति की कृपा से प्राप्त होगा। द्वितीयस्थ चंद्रमा आपके लिए अनुकूलता का अवसर प्रदान करेगा। व्यापार को लेकर के थोड़ा सजग रहिएगा। बिजनेस में कुछ परेशानियां भी दिख रही हैं, साधने का प्रयास करना पड़ेगा। किसी न किसी रूप में मुश्किलें आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अवसर देगा। प्राइवेट सेक्टर में आप कुछ सकारात्मक परिणाम प्राप्त करेंगे। नई नौकरी की संभावनाएं भी आज तलाशी जा सकती हैं। सरकारी क्षेत्र के उतार चढ़ाव में आज उलझ सकते हैं। गवर्नमेंट सेक्टर आपको परेशान कर सकता है। सोच समझकर निर्णय लीजिएगा। दाम्पत्य जीवन में कुछ मुश्किलें आ रही हैं। पति पत्नी के बीच तालमेल की कमी रहेगी। लव लाइफ बहुत संतुलित है आज। लव लाइफ में हर कदम पर आपको लाभ मिलेगा, किसी तरह की समस्या नहीं है। आज हो सकता है कि कुछ बड़ा आप स्वतः प्राप्त करें। स्वास्थ्य के मामले में आज का दिन सांस की दिक्कत और कमर दर्द की शिकायत देगा। मीन राशि वाले आज शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग क्या करना है आपको, शहद लगा लीजिएगा अपने अनामिका उंगली में और शिवलिंग को छू करके ओम सम सोमाय नमः का ग्यारह बार जाप करिए। शरद पूर्णिमा स्पेशल प्रयोग आपके लिए कल्याणप्रद रहे। आइए आगे बढ़ते हैं, जानते हैं आज का सक्सेस की। तो आज के सक्सेस की दिनांक 28 अक्टूबर के सक्सेस की में आपका स्वागत। आज के सफलता की कुंजी शरद पूर्णिमा स्पेशल, चंद्र ग्रहण स्पेशल ये रहा। चंद्र पर्वत पर हथेली के ये पोर्शन देख लीजिए, मेरी हथेली में ये जो छोटी उंगली के नीचे वाला पोर्शन है, यहाँ पर कच्चा दूध उल्टे हाथ के रिंग फिंगर से कच्चा दूध रगड़ते हुए सात बार ओम सम सोमाय नमः का जाप कर लीजिए। ओम सम सोमाय नमः, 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 ओम सम सोमाय नमः।
पूर्णिमा का फल प्राप्त। गदगद रहिए, बिंदास रहिए। एक स्पेशल जानकारी ये कि अगर आप ज्योतिष विज्ञान में रुचि रखते हैं, ज्योतिष विद्या के द्वारा जन कल्याण करते हुए आजीविका चलाना चाहते हैं, करियर ऑप्शन देखते हैं और ज्योतिष विज्ञान में रुचि है, तो आप हमारा स्टार्टअप एस्ट्रोलक्ष्मी तुरंत फॉलो करें। YouTube channel, Facebook channel, page और इंस्टाग्राम, तीन जगहों पर हमारी दखल है। एस्ट्रोलक्ष्मी के नाम से आपको हमारा पेज आदि मिल जाएगा, लिंक नीचे चल रहा है, आप उसको देख लें। आइए आगे बढ़ते हैं और अब जान लेते हैं आज का भाग्याक्षर। मेष, झ अक्षर वृषभ, च मिथुन, का अक्षर कर्क, पा सिंह, ध अक्षर कन्या, गा तुला, मा अक्षर वृश्चिक, रा धनु, य अक्षर मकर, हा कुंभ, वा अक्षर मीन, ज। ये आपके शुभ भाग्याक्षर जो चंद्र राशि के अनुसार आपको लिखना होता है, अपने पास रखना होता है। चर्चा कर लेते हैं अब चलते चलते आज के आयुष्मान भव की। तो 28 अक्टूबर को पैदा हुए लोगों को हार्दिक शुभकामनाएं। आपके लिए स्पेशल ये रहा, दो पीपल के पौधे कहीं लगा दें और दो लोगों को खाना खिला दें। अगर आज आपकी मैरिज एनिवर्सरी है तो किसी बच्चे को भोजन करा के और दो ब्राह्मण को वस्त्र आदि पति पत्नी दे दें और शिवलिंग पर अभिषेक करके सुंदरकांड का पाठ कर लें, काम पूरा। तो आज के अंक में इतना ही। अनुमति चाहेंगे, अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते खिलखिलाते रहें और हमें प्यार करते रहें। कल परसों अमृतसर रहेंगे। नमस्कार, श्री राधे।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है।
कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रह दीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रह दीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।